असलाव अलेकूम वालेकूम असलाम क्या आले गुलासन तेर अल्ला का शुकूर है हसर चाचा क्यों उदास खड़े हो क्या हुआ तुम्हें बेटा गुलासन असल में बात यह मेरा लड़का अब बड़ा हो गया है मुझे उसकी शादी करनी है पेसे नहीं है क्या करूं मेरे पास एक भेंश है वो बेचना चाहता हूं अगर तू लेगा तो अच्छा होगा फिर भी तेरे घर में आएगी तू मेरा दोस्त है और तुझ मेरा इतबार है या सिर चाचा तू मेरे अबू का दोस्त है आ तो मेरे को बेंश देखाओ मैं लेता हूं गुलसन बेटा ये है बेंश इसको देखो पास करो फिर बात करते हैं कितने पैसे बता दे पैसे बेंश के बेटा गुलसन इसके पैसे आप से क्या चुपाना वेसे तो दूसरा कोई होता दो उसको ज्यादा बता देता आपको मुनासिब बता दाओं तीन लाक दे देना प्रवाइब देदू जा तुम्हारी मर्जी ये बेटा गुलरसन इतने में नहीं भिकेगी तो मैं क्या करूं आप मुझे भर्वसा है ठीके मैंने दो कभी जिन्दगी में भेंज नहीं बेची मैंने ये पहली मतबा बेज रहा हूं मुझे रेट का मालूम नहीं है तो कितने क हमादी विकेगी ये आप कहते हो तो ठीके आप 2,500,000 में रख लो मुझे पैसे धे दो चाचा यसर बेंस में लेके जा और पैसे दुकान के लेके जाना चीके बेटा लेके जाओ भैस आप बैस बेंस बेंसों घे जी जी Самया कितने पैसे हैं मैं तो चार लाख फुर्पे मा साड़े तीन कम है यार केश केश असी दे दे असी एक तीन लाक असी पच्छतर लो चलो दे पैसे दे चल साइए अवेली से लेके जाना अवेली पे हाँ चलो तुम्हारी मर्जी है अला तरह को खिलाएगा बेटा अली गुराम कितने में लिए भैस चाचा ये लिए तीन पच्छतर की तीन लाक पच्छतर की जी चाचा ये भैस तो मेरी है मैंने लिए गुलासन को गुलासन को दिये हाँ मैंने दिये कितने में बस इस बात को थोड़ो अला तुम्हें खिलाएगा ठीक है चाचा ठीक यह आज कल के दोस्त डेड़ लाक रुपे में भेंस लेके गया वो तीन लाक पच्छतर हजार में भेजी है यह मोके का फाइदा उठा दें यह दो